हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ना storage space running out की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये समझा देता हूँ हमारे फ़ोन में storage space running out की प्रॉब्लम कैसे आती है। देखिए, हमारे फ़ोन का जो इंटरनल स्टोरेज होता है ना, वो लगभग फुल हो जाता है या फिर बिल्कुल ही फुल हो जाता है, तब जाके हमारे फ़ोन में storage space running out की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहला प्रोसेस ये करना है कि आपके फ़ोन में जितने भी फालतू के ऐप है ना, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं उन सभी फालतू के ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन की ना गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट कर देनी है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, आपके मोबाइल फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको ना बैकअप सेटिंग मिलेगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने ना मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल फ़ोन की गैलरी में देखिए राइट साइड के टॉप पर ना ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है, ठीक है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना, तो इसके ठीक नीचे ऑफ का बटन होगा या फिर डू नॉट बैकअप लिखा होगा, उसे टैप करके बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से भी बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। देखिए दोस्तों, मैं ऐप्स की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ ना, क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन का जो इंटरनल स्टोरेज होता है वो जल्दी जल्दी फुल हो जाता है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में बार बार जो है storage space running out की प्रॉब्लम आती रहती है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है, जिससे आपके फ़ोन की storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर है सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन होगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए, या आप अपने फोन का जो जरूरी डेटा है उस डेटा का आप बैकअप ले लीजिए, फालतू का डेटा फोन में ऐसे छोड़ देना है, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस <coughs> आपको यूज़ करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है ना सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।